Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ फेमस streetfood, जो है kulhad pizza, जो खाने में बहुत ही चीज़ी होता है। kulhad pizza बनाने के लिए यहाँ पे मैंने थ्री फोर slice bread के लिए है, जिसके मैं छोटे-छोटे टुकड़े कर दूँगी। kulhad pizza हम कढ़ाई में बनाने वाले हैं, तो कढ़ाई को हम प्री हीट करने के लिए रख देंगे। कढ़ाई में हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और स्टैंड रख देंगे और कढ़ाई को ढक देंगे। कढ़ाई को 10 मिनट के लिए प्री हीट करना होगा। ब्रेड में हम अब वेजेस डाल देंगे। मैंने फाइनली चॉप किया हुआ capsicum, टमाटर, onion और paneer डाल देंगे। आप चाहो तो और भी वेजेस ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच pizza sauce लिया है। यहाँ पे दो बड़े चम्मच मैंने mayonnaise भी यूज़ की है और एक से दो चम्मच जितना मैंने टोमेटो केचप यूज़ किया है। अब oregano और थोड़ा सा Chilli flakes और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। pizza sauce आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। pizza टॉपिंग बनके रेडी हो गया है। अब एक कुल्हड़ में पहले हम सारे टॉपिंग्स डाल देंगे। अब उसे अच्छे से नीचे प्रेस कर देंगे। अब एक लेयर हम चीज़ का बनाएंगे, जिसमें हम बहुत सारे चीज़ ऐड करेंगे। चीज़ का लेयर हो जाए तब हम फिर से टॉपिंग ऐड करेंगे। और टॉपिंग के ऊपर बहुत सारा चीज़ डाल देंगे। अब चीज़ के ऊपर हम थोड़ा सा Chilli flakes और oregano स्प्रिंकल कर देंगे। अब कुल्हड़ को हम प्री हीट कढ़ाई में रख देंगे।
और अच्छे से ढक देंगे। kulhad pizza को हम 10 मिनट के लिए बेक करने के लिए रख देंगे। के बाद आप देख सकते हो कि हमारी चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गई है और हमारा kulhad pizza बनके रेडी हो गया है। आपको मेरी आज की recipe पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।